आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न दिया है, एक दो माइक्रोकुलाम का आवेश तीन गुणे दस की घात छह मीटर पर सेकेंड की चाल से धनात्मक एक्स अक्ष की दिशा में गतिमान है। एक चुंबकीय क्षेत्र vector B equal to zero point दो के कैप माइनस का टेस्ला इस स्थान पर कार्यरत है, तब आवेश पर कार्यरत चुंबकीय बल वेक्टर एफ एम है। ठीक है, तो यहाँ से हमें दिया गया है कि हमारे पास एक आवेश है जो धनात्मक एक्स अक्ष की दिशा में गतिमान है, जिसका वेग हमें यहाँ से ज्ञात है। तो आवेश क्यू का मान हमें यहाँ से दिया हुआ है, दो माइक्रो कुलाम में है, इसको कुलाम में लिख लेते हैं, और इसका जो वेग है वो हमें दिया हुआ है v इक्वल टू धनात्मक एक्स अक्ष की दिशा में गतिमान है। अगर इसको वेक्टर फॉर्म में हम लिख लें तो एक्स अक्ष जो होती है वो हमारा आई कैप को परिभाषित करती है। अगर हम यहाँ से तीनों अच्छे बना लें, इस प्रकार से दिखा देते हैं, ये हमने मान ली हमारी एक्स अक्ष है, ठीक, ये हमने वाई अक्ष मान ली और ये हमने जेड अक्ष मान ली। तो एक्स अक्ष हमारा आई कैप को परिभाषित करता है, वाई अक्ष जे कैप और जेड अक्ष जो होती है वो के कैप को। और धनात्मक ये हमारी एक्स दिशा है, इधर आई कैप, इस तरफ जो होगी वो ऋणात्मक हो गई, इसी प्रकार वाई के लिए इधर ऋणात्मक होगी और इसी प्रकार जेड के लिए इधर ऋणात्मक होगा। ठीक है, तो यहाँ से वेक्टर फॉर्म में इसको लिख रहे हैं तो ये हो जाएगा तीन गुणे दस की घात छः मीटर पर सेकेंड में है, इसको हम यहाँ से आई कैप वेक्टर फॉर्म में लिख देते हैं यहाँ से। ठीक है, अब यहाँ से चुंबकीय क्षेत्र बी का मान भी हमें यहाँ से दिया हुआ है, बी इक्वल टू माइनस का जीरो दशमलव दो के कैप। मतलब कि अगर हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की बात कर लेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हमारी इस दिशा में है, क्योंकि के कैप है मतलब जेड एच में है और ऋणात्मक है मतलब कि जेड एच के ऋणात्मक दिशा में है, तो ये वेक्टर बी जो है वो इस दिशा में हमें यहाँ से ज्ञात है। तो हम जानते हैं लॉरेंज बल से कि जो हमारा किसी आवेशित कण पर जब कोई बल लग रहा होता है उसको अगर वेक्टर फॉर्म में लिखें, हम सदिश रूप उसका लिखें, तो ये हो जाता है क्यू और वी और बी का जो होता है वो सदिश गुणनफल होता है। ठीक है, यहाँ से मान रखना प्रारंभ करते हैं, ये हो जाएगा एफ एम इक्वल टू, यहाँ से अगर मान रखना प्रारंभ करें क्यू हमारा दो गुणे दस की घात माइनस छः, वेक्टर बी की बात कर लें तो तीन गुणे दस की घात छः, ये हमारा आई कैप है, और यहाँ से इसका सदिश गुणन हो जाएगा वेक्टर बी के साथ, वो हमारा कितना है माइनस का जीरो दशमलव दो और ये हमारा के कैप है। ठीक, तो यहाँ से जब इसका गुणा करते हैं तो ये हमारा आ जाता है vector F M equal to, ये हो जाएगा तीन दूना छः और छः दूना बारह, मतलब कि एक दशमलव दो, और यहाँ से ऋणात्मक साइन बाहर आ जाएगा, माइनस का छः ये प्लस का छः है तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और गुणा हो जाएगा आई कैप वेक्टर फॉर्म में, और ये हो गया के कैप, आई कैप सदिश के कैप। तो आई कैप और गुणे में सदिश में मतलब के कैप और आई सदिश के कैप जो होता है माइनस का जे कैप होता है, तो ये हो जाता है F M vector equal to minus minus plus एक दशमलव दो जे कैप। चूंकि आई और के का जो सदिश होता है गुणनफल, सदिश गुणनफल, वो माइनस का जे आता है और माइनस माइनस प्लस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से अब हम कह सकते हैं कि जे कैप मतलब कि जो लग रहा बल है वो हमारा किधर है, वाई एच की दिशा में, और चूंकि धनात्मक है तो धनात्मक वाई एच की दिशा में है, तो यहाँ से लिख सकते हैं एफ एम जो बल होगा अर्थात हम कह सकते हैं एक दशमलव दो न्यूटन होगा और हमारा धनात्मक वाई दिशा में होगा, ठीक। तो यही हमारा इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। अगर हम ऑप्शन की बात करेंगे तो हमारा जो यहाँ से तीसरा ऑप्शन है ये सही हो जाएगा, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।